हमारे मिल्की वे में करीब दो लाख करोड़ planets missing हैं और हम उन्हें ट्रैक भी नहीं कर सकते। अब इसे समझने से पहले आप ये तो जानते ही होंगे कि इस ब्रह्मांड में हर एक चीज एक दूसरे से ग्रेविटी के कारण जुड़ी हुई है। जैसे कि हमारे मिल्की वे गैलेक्सी बहुत सारे स्टार सिस्टम यानी कि सोलर सिस्टम से जुड़कर बनी हुई है एंड एक सोलर सिस्टम स्टार्स और कई सारे प्लैनेट्स, एस्टेरॉइड्स और छोटे मोटे सेलेस्टियल बॉडीज से मिलकर बना होता है। और इंटरनेट की दुनिया में आकर आप ये तो जान ही गए होंगे कि मिल्की वे में हमारे सूरज जैसे कम से कम दस हजार करोड़ स्टार्स है। Now just imagine कि अगर हर तारे के अराउंड ऑन एन एवरेज तीन से चार प्लैनेट्स भी घूम रहे हैं तो मिल्की वे में कितने सारे प्लैनेट्स होंगे। कैलकुलेट नहीं कर पा रहे हो? वेल सिंपली कैलकुलेट करें तो चालीस हजार करोड़ प्लैनेट्स। बट यहां पर एक ट्विस्ट है और वो ये है कि मिल्की वे में प्लैनेट्स इससे भी कई ज्यादा नंबर्स में मौजूद है और वो प्लैनेट्स किसी भी सोलर सिस्टम का हिस्सा नहीं है बल्कि वो कहीं पर खो चुके हैं और उन्हें हम कहते हैं the rogue planets या फिर ऑर्फन प्लैनेट्स। अब जरा नासा की वेबसाइट पर मौजूद इस आर्टिकल पर नजर डालिए। नासा और जापान की ओसाका यूनिवर्सिटी के द्वारा की गई एक रीसेंट रिसर्च में यह सामने आया है कि मिल्की वे में rogue planets का नंबर स्टार्स को ऑर्बिट कर रहे नॉर्मल प्लैनेट से छह गुना ज्यादा है। मतलब जितने मिल्की वे में तारे नहीं है उससे बीस गुना ज्यादा rogue planets इस गैलेक्सी में आवारा घूम रहे हैं। अब नंबर्स में बताऊं तो मिल्की वे में करीब दो लाख करोड़ rogue planets होने का अनुमान लगाया जा रहा है। जी हाँ, ये नंबर इतना बड़ा है कि अगर भारत के लोगों में इन्हें बांट दिया जाए ना तो हर एक इंसान को करीब पंद्रह सौ rogue planets मिलने वाले हैं। अब नासा का मानना है कि मई दो हज़ार सत्ताईस में लॉन्च होने जा रहा Nancy Grace Roman space telescope इन rogue planets के बीच करीब चार सौ ऐसे कैंडिडेट्स को खोज निकालेगा जिनका मास और साइज हमारी पृथ्वी के बराबर ही होगा। पर अब सवाल उठता है कि आखिर हम इंसान इन rogue planets को खोजने में क्यों दिलचस्पी ले रहे हैं और क्या मिल्की वे में आवारा घूमते इन ग्रहों पर कोई life पॉसिबल भी है? वेल, इस सवाल को डिकोड करने के लिए हमें एक rogue planet को गहराई से समझना होगा। यूनिवर्सल साइंस के इस आर्टिकल की माने तो rogue planets का फॉर्मेशन दो तरीके से हो सकता है। पहला तरीका कुछ कुछ स्टार्स के फॉर्मेशन से मैच खाता है, जिसमें डस्ट और गैस का क्लाउड कोलैप्स करता है और उसके सेंटर में एक स्फेरिकल ऑब्जेक्ट का फॉर्मेशन होता है, जैसे कि हमारे सोलर सिस्टम के फॉर्मेशन के बीच हमारा सूरज का हुआ था। पर अफसोस ये इतना मैटर गेन नहीं कर पाता कि ये एक स्टार बन पाए और ऐसे में ये एक rogue planet बनकर यूनिवर्स में घूमता रहता है। अब दूसरा तरीका है प्लैनेटरी सिस्टम में ग्रेविटेशनल फोर्स का हेरफेर। देखो, अक्सर ये स्टार सिस्टम में मौजूद बड़े बड़े प्लैनेट्स छोटे छोटे प्लैनेट्स को अपने ग्रेविटेशनल इन्फ्लुएंस में लेकर बाहर का रास्ता दिखा देते हैं। कई बार सुपरनोवा एक्सप्लोजन के दौरान भी ऐसा हो सकता है और कुछ मौकों पर पासिंग स्टार्स भी स्टार सिस्टम्स में ऐसी खलबली मचा जाते हैं। पर क्या तबाही के मंजर से गुजरने के बाद अपने घर से निकाल दिए गए इन प्लैनेट्स में जिंदगी की आस मौजूद हो सकती है? वेल दोस्तों, जब हम इंसान किसी दूसरे प्लैनेट पर life की कंडीशन खोजने की कोशिश करते हैं तो हमारी तलाश तीन चीजों को लेकर होती है: हवा, पानी और खाना। अब थोड़ा टेक्निकल टर्म्स में बोलूं तो हमारे हैबिटेबल rogue planets पर life के लिए तीन इंग्रेडिएंट्स जरूर होनी ही चाहिए। Number one, variety of chemical elements, number two, a solvent और नंबर थ्री, एनर्जी सोर्स। अब अगर हम यूनिवर्स के मोस्ट अबंडेंट एलिमेंट्स की बात करें ना, तो ये है hydrogen, helium, oxygen, carbon, neon और नाइट्रोजन। अब चाहे आप यूनिवर्स के सबसे विशालकाय तारे का डी एन ए टेस्ट करा लो या फिर खुद ह्यूमन बॉडी का, ये एलिमेंट्स तो आपको हर जगह पर मिल जाने वाले हैं। बात करें अगर सॉल्वेंट की तो एच टू ओ यानी कि पानी हमारे ग्रह पर life का बेस है, लेकिन जरूरी नहीं है कि हर जगह पानी ही मौजूद हो। सैटर्न के मून टाइटन पर मीथेन के समुद्र होने की बात कही जाती है और अमेरिका की नेशनल लाइब्रेरी ऑफ मेडिसिन के इस आर्टिकल की माने तो सल्फ्यूरिक एसिड भी एक पॉसिबल सॉल्वेंट बन सकती है। पर क्या किसी तारे से कोसों दूर अंतरिक्ष में आवारा घूमते इन ग्रहों के पास एनर्जी सोर्स भी होगा? बल इसका जवाब है शायद नहीं। अब देखो, ऐसा मैं इसीलिए कह रहा हूं क्योंकि पृथ्वी अपनी हीट एनर्जी की निन्यानवे पॉइंट नौ सात परसेंट रिक्वायरमेंट केवल सूरज से ही पूरी करती है और zero point zero two seven percent energy पृथ्वी को अपने इंटरनल हीट यानी कि कोर से निकलने वाली हीट से मिलती है। अब इससे यह बात साफ हो जाता है कि हवा के चलने से लेकर पानी के बहने और पेड़ों के उगने तक पृथ्वी पर होने वाली हर फिजियोकेमिकल प्रोसेसेस के लिए जो एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है उसे सूरज से रिसीव होने वाली एनर्जी से ही पूरा किया जाता है। पर क्या rogue planets पर सूरज की कमी कोई और पूरी नहीं कर सकता? अब देखो, चाहे आप दुनिया की कोई भी फूड चेन उठाकर देख लो, उसका अंत किसी ऑटोट्रॉफ पर ही होता है। मतलब कि हर फूड चेन में एक फोटोसिंथेसाइजर जरूर होना चाहिए जो कि सूरज की हीट को फूड में कन्वर्ट करे, और इस फूड को हासिल करने के लिए हमें सूरज की एनर्जी या फिर कोई और सॉलिड एनर्जी सोर्स की जरूरत होगी ही। अब अगर हम इसे धरती से कंपेयर करें तो हमारे ग्रह पर सूरज की रोशनी के अलावा रेडियो एक्टिव मटेरियल के डीके और प्लैनेट की कोर में मौजूद लेफ्ट ओवर हीट से भी धरती को थोड़ी बहुत एनर्जी मिलती है। लेकिन ये सारे मटेरियल्स धरती के एनर्जी रिक्वायरमेंट के सिर्फ zero point zero two seven percent ही कंट्रीब्यूट करते हैं। और एक अर्थ साइज्ड rogue planet का भी कुछ ऐसा ही हाल होगा। प्लैनेट की जियोथर्मल एनर्जी भी इतनी हीट जनरेट नहीं कर सकती जो वहां लिविंग ऑर्गेनिजम्स को सस्टेन कर पाए। पर साइंस न्यूज के इस आर्टिकल पर नजर डालें ना तो rogue planets पर तो नहीं, लेकिन उनके मून्स पर life हो सकती है। जी हाँ, एक प्लैनेट बिना स्टार का हो सकता है, पर फिजिक्स के किसी भी किताब में यह नहीं लिखा है कि rogue planet का मून्स नहीं हो सकता। लेकिन सवाल यह आता है कि आखिर एक rogue planet के मून पर life के कंडीशंस कैसे बन सकते हैं? वेल, इसे समझने के लिए सबसे पहले ये सुनो।
देखो, पृथ्वी का मून हम पर टाइडल फोर्स डालता है, ठीक वैसे ही rogue planet का मून भी उस पर टाइडल फोर्सेस का हमला करेगा। और मेरे दोस्त, टाइडल फोर्सेस सिर्फ समुद्र के पानी में उथल पुथल नहीं मचाती, बल्कि ये प्लैनेट में एक फ्रिक्शन भी क्रिएट करती है और ये फ्रिक्शन भी हीट का एक सोर्स होता है। हालांकि इतनी हीट प्लैनेट पर कोई खासा असर नहीं डालने वाला, पर जिस तरह एक मून प्लैनेट पर टाइडल फोर्सेस लगाता है, ठीक वैसे ही प्लैनेट भी मून पर अपना ग्रेविटेशनल इंपैक्ट डालता है और ये भी मून की सरफेस पर फ्रिक्शन को जनरेट करता है। अब इस फ्रिक्शन से इतनी हीट तो प्रोड्यूस हो ही जाएगी कि मून की सरफेस पर लिक्विड सॉल्वेंट की प्रेजेंस इंश्योर की जा सके। और मेरे दोस्त, इसका प्राइम एग्जांपल हमें जुपिटर और सैटर्न के अराउंड देखने को मिलता है, जहां इन प्लैनेट की स्ट्रॉन्ग ग्रेविटी के कारण यूरोपा और एनसेलेडस की सरफेस के नीचे सब सरफेस ओशियन होने की बात कही जाती है। अब देखो, इस पूरे एक्सप्लेनेशन से मोटा मोटा यही कंक्लूजन निकलता है कि rogue planets पर इंसानों जैसी लाइफ सस्टेन करने के लिए तो नहीं, लेकिन एटलीस्ट इतनी हीट तो मौजूद हो ही सकती है कि यहाँ लिक्विड वाटर या किसी दूसरे सॉल्वेंट की मौजूदगी हो। और अगर rogue planet पर नहीं होगी तो उसके मून पर तो इसकी काफी ज्यादा चांसेस है। पर भाई, क्या हम इंसान सिर्फ पानी पीकर जिंदा रहने वाले हैं? अगर एक पर्टिकुलर rogue planet पर life की मौजूदगी को तलाशना है ना, तो हमें वहां के लाइफ फॉर्म के खाने की व्यवस्था करने वाले किसी सोर्स को भी खोजना होगा। अब पृथ्वी के केस में ये है हमारा सूरज, जिसकी एनर्जी का इस्तेमाल करके फोटोसिंथेसिस करने वाले प्लांट्स हमारे लिए खाना उगाते हैं और यहां से धरती पर फूड चेन की शुरुआत होती है। पर क्या सूरज की एनर्जी ही फूड के सिंथेसाइज का एकमात्र तरीका है? वेल, जवाब है बिल्कुल नहीं। अब जरा नेशनल ज्योग्राफी की वेबसाइट पर मौजूद इस आर्टिकल पर नजर डालिए। साल उन्नीस सौ सतहत्तर में जब वैज्ञानिकों की एक टीम इक्वाडोर के गैलापागोस आइलैंड के पास समुद्र में रिसर्च कर रही थी, तब उन्होंने नोटिस किया कि ईस्टर्न पैसिफिक ओशन के इस इलाके में पानी का टेम्परेचर बहुत ही जल्दी जल्दी बदल रहा है। मतलब कुछ ही मीटर्स के डिस्टेंस में टेम्परेचर जीरो से चार सौ डिग्री सेल्सियस तक बदल रहा था। लेकिन आखिर इसके पीछे का रीजन क्या था? वेल, ऐसा उस एरिया में ओशन बेड पर मौजूद हाइड्रोथर्मल वेंट्स के कारण हो रहा था। हाइड्रोथर्मल वेंट्स समुद्र के तल की जमीन पर मौजूद क्रैक्स होते हैं, जहां से जियोथर्मल एनर्जी के कारण गर्म पानी निकलता रहता है। पर वैज्ञानिकों ने नोटिस किया कि सनलाइट से कोसों दूर उस एक्सट्रीम टेम्परेचर और प्रेशर की कंडीशन में भी कुछ ऑर्गेनिजम्स सर्वाइव कर रहे थे और ऐसा पॉसिबल हो पाया था केमोसिंथेसिस के कारण। देखो, ये जीव हाइड्रोथर्मल वेंट से निकलने वाली टॉक्सिक मिनरल्स और दूसरे केमिकल्स से एनर्जी को एक्सट्रैक्ट कर रहे थे। और सिर्फ डीप ओशियंस में रहने वाले ऑर्गेनिजम्स ही नहीं, बल्कि धरती पर बर्फ के नीचे और केव्स में रहने वाले कई ऑर्गेनिजम्स भी केमोसिंथेसिस से अपना खाना बना रहे हैं। मिल्की वे में दो लाख करोड़ rogue planets में से किसी के पास एक भी लिविंग कंडीशन ना हो, ऐसा पॉसिबल ही नहीं हो सकता। लेकिन क्या हो अगर मैं कहूं कि ऐसे किसी rogue planet पर ना सिर्फ life एग्जिस्ट करती है बल्कि पृथ्वी पर मौजूद life भी उसी rogue planet की ही then है। अब देखो, हमारे सोलर सिस्टम की एज करीब चार सौ सत्तावन करोड़ साल है और हमारे पृथ्वी का फॉर्मेशन चार सौ चौवन करोड़ साल पहले हो गया था। वैज्ञानिक मानते हैं कि पृथ्वी पर life करीब चार सौ बीस करोड़ साल पुरानी हो सकती है। मतलब करीब तीस करोड़ सालों के समय में ही पृथ्वी के फॉर्मेशन से लेकर life का एवोल्यूशन सब कुछ स्टार्ट हो गया था। अब अगर हम डी एन ए की फॉर्मेशन पर नजर डालें ना, तो ये काफी कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है। अमीनो एसिड्स किसी भी स्ट्रक्चर में जुड़कर life इवॉल्विंग प्रोटीन्स नहीं बना सकते। अमीनो एसिड्स को ऐसे प्रोटीन्स बनाने के लिए बहुत ही स्पेसिफिक वे में कंबाइन होना पड़ता है। इसके बाद प्रोटीन के इन लंबे लंबे स्ट्रैंड्स को अपने आप को इस तरह ऑर्गेनाइज करना होता है कि वो अपने आप को रेप्लिकेट करने के काबिल बन पाए। ये कुछ वैसा ही है कि आपके पास करोड़ों पीसेस वाली एक पजल है और आप उसे एक ही बार में सॉल्व कर दो। अब देखो, यहां पर जरूरी नहीं है कि ऐसा एक ही बार में हो ही जाएगा, पर वैज्ञानिकों के माने तो पृथ्वी के फॉर्मेशन से लेकर life के एवोल्यूशन के बीच का समय इतना था ही नहीं कि यहां तमाम परम्यूटेशंस और कॉम्बिनेशंस लगाए गए हो। ये कुछ ऐसा ही है जैसे किसी चीज ने एकदम से आकर डेड मैटर में जान फूंक दी हो। अब देखो, पॉसिबिलिटी तो ये भी है कि हम जिन स्टेप्स को बहुत ही टफ मान रहे हैं ना, वो बिल्कुल इजी ही हो, पर इन सभी स्टेप्स का एक के बाद एक बिल्कुल एक्यूरेसी के साथ होना, इसी को मैं मदर ऑफ कोइंसिडेंस कहूंगा। तो क्या ऐसा नहीं हो सकता कि इन दो लाख करोड़ rogue planets में से किसी प्लैनेट पर जीवन पनप रहा हो और वही पूरे मिल्की वे में life के सीड्स को बिखेर रहा हो? अब आखिर life के एवोल्यूशन से जुड़ी पैनस्पर्मिया थियरी भी तो यही कहती है। क्या पता जिस ग्रह को हम अपना कहते हैं, हम वहां पर सिर्फ एक मेहमान हो, यानी कि aliens जो एक एलियन वर्ल्ड की तलाश पर आए थे और हमें ये इतना भा गया कि हम हमेशा के लिए यहीं के हो गए रह गए। आप इसके बारे में क्या सोचते हैं नीचे कमेंट करके जरूर बताना। और इसी के साथ दोस्तों, जब से बिग बैंग हुआ है ना, तब से लेकर आज तक में बीच में एक टाइम पीरियड ऐसा भी आया था ना, जिस समय इस पूरे ब्रह्मांड की, यानी कि इस पूरे अंतरिक्ष में जो तापमान था वो इतना था कि पानी लिक्विड स्टेट में रह सके। अब चाहे वो कहीं पर भी हो, बिना किसी स्टार के भी वहां पर लिक्विड फॉर्म में पानी एग्जिस्ट कर सकती थी। और वैज्ञानिक मानते हैं कि इसी टाइम पीरियड में इस ब्रह्मांड की पहली जीवन की शुरुआत हो चुकी थी, जो धीरे धीरे आगे हर जगह बढ़ता गया। अब इस पूरे टॉपिक को हमने बिग बैंग aliens के नाम से अपने इस वीडियो में कवर किया है, इसे जाकर जरूर देखना, बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो है जो आपके यूनिवर्स में life को देखने का नजरिया पूरी तरह से बदल देगा। मैं मिलता हूं आपको नेक्स्ट एपिसोड के साथ, तब तक के लिए बाय, जय हिंद।